जमुकश्मीर के बढ़गाम में सुरक्षबलों की घर में छिपे आतंकियों से पिछले 12 गंटे से मुठबेड जा रही है आतंकवादियों और सुरक्षबलों के बीच मुठबेड में एक आतंक की समय तीन लोगों के मारे जाने की खबर है वहीं खरीब 17 लोगों के घायल होने की खबर है सुरक्षबलों को इस मुठबेड में दो तरफा चुनोतियों का सामना करना करना पड़ रहा है क्योंकि एक तरफ आतंकवादी गोली बारी कर रहे हैं तो दूसरी तरफ इस्थानिय लोग सुरक्षबलों पर पत्र फेक रहे हैं आपको बता दें कि चहदूरा इलाके के घर में दो आतंकियों के छिपे होने की खबर के बाद तलके सुरक्षा बलों ने इलाके की घेरा बंदी की और मुटवेल शुरू हो गई इसके बाद दोनों तरब से गोली बारी शुरू हुई इस बीच कुछ इस्थाने लोगों ने आतंकियों के समर्थन में नारे बाजी की और पथराव शुरू कर दिया इसके बाद सुरक्षा बलों की फाइरिंग में तीन लोगों की मौत हो गई